36 गड़ की धार्मिक नगरी दूर्ग के गंज पारा मेर्स्तित सती चौरा मंदिर में कुवार नवरातरी पर्व में स्थापित होने वाली दूर्गा प्रतीमा पूरे प्रदेश में एक अलग तरह की प्रतीमा है बता दें कि यहां प्रति दीन माता का श्रिंगार किया जाता है, श्रिंगार भी किवल जुवेलरी या अन्य बदलने तक सिमीत नहीं है, बकाइदा प्रतिमा की पेंटिंग भी बदली जाती है, जो कि पूरे 36 गड़ में एक मात रस्थान में होता है समीती के अध्यक्ष अशोक राथी ने बताया कि करीब 48 सालों से लगतार यह करम जारी है, सती चौरा का इतिहास किसी से छिपा नहीं है स्थानिया लोगों में इस मंदिर को लेकर अपार आस्था है, मंदिर समीती के मुहित पूरोहित ने बताया कि यह परंपरा 1977 में शुरू की गई पूरे प्रदेश में अन्य किसी भी दुर्गा प्रतीमा का प्रती दिन शिरिंगार नहीं होता, लेकिन हमारे यहाँ परंपरा है, हमारे बुजुर्गों ने इसका निर्वहन किया है, अब वे इसका निर्वहन कर रहे हैं, जो की पूरे प्रदेश में एक अलग स्थान बन चुका है तब से पहले आप सभी को जय माता दी सत्थी चारा दुर्गाउस्व समीति जो समीति है वो कर लगभक करीब 48 वर्स हो गई है इस साल मतलब 48 वर्स है और मंदीर को जो निर्माण हुए मादुर्गा मंदीर का निर्माण हो 2010 में भगयरूप से यहाँ पर प्राणपत और माता कि मुर्टी जो है 9 दिन पूरा शिंगार होता है जो चाहिए में कहीं होता है सट्थी चारा मादुर्गा मंदीर के उस्षो में ही नो दिन माता-जी के अल्लग शिंगार होते हैं और कल पंश्यवी के उसर पर महारती यहाँ पर हुई जिसमें लोगों ने थाली में माता की के आरती कि और बहुत अद्भूत आरती हुई और बारा तारिक को महा कन्या भोजोगा जो दस बजे गंजपारा मंदी से निकलेगी और माता सत्ति-चौरा मंदर में आएगी यहां बहुत ही विश्तित रूप से है और सभी कन्याएं जो है बोजन करने के लिए आस्थ पावंधाम है। नावरात्र परवो के उपलक्स पर पूरे 36 गड़ में आप देखते हैं। चारोर माता जी का मुर्ती बहुत इस्वा पुरुवा रखा जाता है। जिसमें एक विशाल रूप से 37 गड़ के मंदिर में रखा जाता है। यहां पूरे नो दिवस्तेक माता जी का अलग अलग कलर की साड़ी, अलग अलग कलर के सिंगार, अलग अभुसंड से माता जी का सिंगार होता है। जो 22 के एके मातरी स्थन पर होता है। यहां लगभाग 48 वर्सों यह से परमपरा हमारे बुजर्गों दौरा किया जी जा रही है जिसका निर्वाहन हम लगतार आगे भी करते जा रहे है अठारा भुजा की देवी यहां पर बैठती है जिसका प्रति दिन यहां पर सिंगार होता है